सबी को नमस्कार अमरूद एक छोटा सा फल है जिसे कार्टिनॉइड और पॉलिफिनोल्स और विटामिन सी, आइरन, कैल्शियम और पोटाशियम जैसे फाइटो कैमिकल्स से भरपूर अफलाट्रॉपिक्स कहा जाता है जिसकी चर्चा आज होने वाली है हम अमरूद से अमरूद की प्रोसेसिंग देख सकते हैं इसलिए शुरू में फलों को बबल वाशर में धोया जाता है जिससे बुलबुले फलों की सतय से गंदगी को हटाते हैं कभी कभी धोने वाले पानी में क्लोरिन मिलाया जाता है फलों को धोने के बाद इसके छोटे-छोटे टुकडे कर दिये जाते हैं इसके बाद इन टुकडों को स्क्रू टाइप पल्पर में डाला जाता है जहां आपको अमरूद का गुदा मिलता है Pulping Machine में Finisher का उपयोग करके हम छिलके और बीज को निकालते हैं इस रस का परियोग आगे की processing जैसे RTS Pay के लिए किया जाता है जो कि एक अप्रभावित Pay है आप उस रस को देख सकते हैं जो Screw Pulper से उत्पन हो रहा है इसके साथ ही हम चीनी की चाशनी तयार करते हैं चीनी की आवश्यत मात्रा गरम पानी में गोली जाती है और फिर इसे चान कर रस या पल्प के साथ mixing tank में mix किया जाता है चीनी में किसी भी अवांचित सामगरी या राख कणों को हटाने के लिए filter press का उप्योग करके वोट को filter किया जाता है mixing tank में मिश्रन का तापमान homogenization करने के लिए बढ़ाया जाता है homogenization किसी भी फल के pulp और चाशनी के मिश्रन को एक सुमान करने के लिए 2000 PSI दबाव पर एक छोटी चन्नी में से पास किया जाता है जिसके बाद रस को पास्चराइज करने के लिए इसे UHT sterilizer के balance tank में ले जाया जाता है और फिर पास्चराइज रस को filling section में लिया जाता है भरने से पहले बोतलों को धोया जाता है और फिर सुका कर filling section पहुंचाया जाता है filling section में volumetric filling देड़ से ढ़ाई सेंटिमिटर के headspace को छोड़ कर की जाती है जिसके बाद बोतलों को धकन लगाया जाता है और फिर ठंडा करके store किया जाता है corks विचालित रूप से बोतलों पर रखा जाता है और corking की जाती है इसलिए corking के बाद बोतलों को ठंडा करके store किया जाता है इस प्रकार हम अमरूत का nectar निर्मान होता देखते हैं धन्यवाद